हेलो फ्रेंड्स, हम Financial Accounting 2 के कुछ MCQ'S लेके आपसे मिलने आए हैं। ये specifically software use in accounting ये जो लेसन है उससे कंपाइल किए गए हैं। इसी तरह से हम हर एक लेसन के ऊपर का वीडियो अलग से बनाएंगे और फाइनली लास्ट में सारे के सारे लेसन्स इकट्ठा करके उनमें से जो भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होंगे वो MCQ'S को चुनकर उसका एक अलग सा वीडियो लेके आएंगे। तो please stay in tune, let's start.
Duties and taxes are subgrouped under, जो ऑप्शंस उन्होंने दिए वो है capital account, current assets, current liabilities या फिर मिसलेनियस एक्सपेंसेस और ब्रैकेट में दिया है एसेट्स। तो ड्यूटीज़ और टैक्सेस जो है ये हमें पे करने रहते हैं। तो ये नहीं हो सकता ना कि हम बोल दें कि हम 10-15 साल के बाद पे करेंगे, हमें उसे तुरंत पे करना रहता है। तो ये हमारे सिर के ऊपर का कर्जा हो गया। So the right option is current liabilities. The shortcut key to create a company in Tally ERP 9 is, उन्होंने चार ऑप्शंस दिए हैं, Alt plus A, Control plus A, Alt plus F3 और Alt plus D। तो अगर हमें नई कंपनी क्रिएट करनी है, नई कंपनी की एंट्रीज करनी है जो हमारे पास पहले से नहीं है, तो उसके लिए हमें फंक्शन की या फिर शॉर्टकट की यूज़ करनी पड़ेगी, which is Alt plus F3. Bank account will be subgrouped under. The options are capital account, investment, current liabilities या फिर current assets. But obvious bank account doesn't come under capital account, या वो हमारे सिर के ऊपर का कर्जा भी नहीं है तो वो करंट लियाबिलिटी भी नहीं हुई। अभी ऑप्शंस बचे इन्वेस्टमेंट और करंट एसेट का। तो बैंक अकाउंट यूजुअली इन्वेस्टमेंट नहीं होता। हाँ, अगर आपकी फिक्स्ड डिपॉजिट है तो वो इन्वेस्टमेंट हो सकती है, लेकिन अब तो एटीएम के द्वारा हम तो जब मन करे तब बैंक से पैसा अपना निकाल सकते हैं, इसलिए बैंक अकाउंट किसके तहत जाएगा? Current assets. Which accounts is created automatically by Tally? तो देखिए टैली जो है जब हम स्टार्ट करते हैं, कोई नई कंपनी क्रिएट करते हैं, तो टैली दो अकाउंट्स या दो लेजर जो है वो ऑटोमेटिकली क्रिएट कर लेती है या पहले से ही उधर बनाए हुए रहते हैं। एक है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और दूसरा है कैश अकाउंट। तो करेक्ट ऑप्शन होगा cash account.
Paid salary by cheque rupees 15,000 will be posted through. इस ट्रांजैक्शन को अगर हमें टैली में एंटर करना है तो हमें किसके तहत करना होगा? क्या हम रिसीट वाउचर, पेमेंट वाउचर या सेल्स वाउचर या फिर कॉन्ट्रा वाउचर के तहत इसकी एंट्री करेंगे? तो हम जब भी अकाउंट्स करते हैं हम खुद को बिजनेस समझ के चलते हैं। अगर बिजनेस किसी वर्कर को सैलरी देता है तो ये उसके लिए एक खर्च होता है, तो इसकी एंट्री हम करेंगे through payment voucher.
The exactness with which the computations are made and operations are performed is called as dash. देखिए, स्पीड का मतलब होता है कितनी फटाक से, कितनी तुरंत हमें कंप्यूटर ऑपरेशन करके देता है। एक्यूरेसी का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट परफेक्शन। वर्सटैलिटी का मतलब होता है कि वो हमें कोई भी डिफ़िकल्ट टास्क हो या इजी टास्क कुछ भी हो, सॉल्व करके तुरंत दे देता है। और रिलायबिलिटी का मतलब होता है कि कंप्यूटर कभी थकता नहीं है, कभी बोर नहीं होता है, वो हमारा काम उसी मेहनत ईमानदारी से करता रहता है। तो परफेक्शन कहाँ मिलेगी हमें? So right answer will be accuracy. The property of repeating the same results without variation is called as dash. ये कंप्यूटर की खासियत है कि आप कंप्यूटर को कितनी भी बार एक ही काम करने के लिए बोल दो तो वो बिना थके, बिना उसमें कोई बदल किए वही आंसर, बिना उन्नीस बीस का फ़र्क किए वही आंसर देता है। इसे कहा जाता है consistency. For fund transfer between cash and bank account we use dash. देखिए, टैली में अगर हमें कैश और बैंक के बीच के किसी भी ट्रांजैक्शन को एंटर करना होगा तो हम उसके लिए payment voucher, receipt voucher, contra voucher या फिर जर्नल वाउचर किसका यूज़ करेंगे? तो बेट ऑब्वियस है कि हम कॉन्ट्रा वाउचर का यूज़ करेंगे। तो कॉन्ट्रा का मतलब क्या होता है? एक एंट्री जब कैश और बैंक अकाउंट दोनों एक ही समय में अफेक्ट करते हो या फिर दोनों कैश बैलेंसेस अफेक्ट करते हैं। इसका मतलब हो सकता है पेटी कैश से मेन कैश को ट्रांसफ़र किया गया हो या फिर बैंक से कैश में ट्रांसफ़र किया गया हो। Usually cash deposited into the bank and cash withdrawn for office purpose comes under the head of contra. All sales either in cash or on credit should be entered through. The options are purchase voucher, sales voucher, receipt voucher और contra voucher. Word से ही पता चल गया होगा कि आंसर क्या होना चाहिए, सेल्स वाउचर। सेल्स वाउचर से हम सेल्स की एंट्री कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए हम अगर एफ एट फंक्शन की दबाते हैं तो वो है शॉर्टकट की या फिर फंक्शन की जिससे हम सेल्स वाउचर कर सकते हैं। सेल्स का मतलब हमने कोई तो भी माल बेचा है, या तो कैश पे या फिर उधारी पे। तो अगर कोई एसेट बेचा जाता है तो उसकी एंट्री सेल्स वाउचर के तहत हम नहीं कर सकते हैं।
Depreciation on furniture will be recorded through. तो अगर डेप्रिसिएशन की एंट्री करनी है ऑन फर्नीचर तो हम उसको कैसे करेंगे? तो डेप्रिसिएशन ऑन फर्नीचर की जर्नल एंट्री क्या हो जाएगी? Depreciation account debit to furniture account. देखिए यहाँ पे कहीं पे भी कैश या बैंक की एंट्री नहीं हो रही है, तो ना तो ये रिसीट है, ना तो पेमेंट है और ना ही कॉन्ट्रा है। कॉन्ट्रा में कैश और बैंक इकट्ठा एक ही एंट्री में अफेक्ट होते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा journal voucher. Dash is issued by the buyer to the seller when goods are returned. देखिए यहाँ पे जो खरीदी कर रहा है उसको वो माल अगर पसंद नहीं आता है तो वो सेलर को वो सारी चीज़ें वापस कर देता है। तो इस केस में बायर सेलर को क्या देगा? बट ऑब्वियस थोड़ा पैसा देगा, पर जो गुड्स उसने वापस किए उसके लिए वो उसे देगा डेबिट नोट। याद रखिए जब बायर देता है सेलर को तो उसे कहा जाता है डेबिट नोट। इसकी जर्नल एंट्री क्या होगी? तो डेबिट हम कस्टमर को करेंगे या सप्लायर को करेंगे और क्रेडिट करेंगे परचेस रिटर्न को। The primary documents for recording all financial transactions is, the options that they have given us are file, trial balance, journal या फिर वाउचर। तो हम कोई भी एंट्री जिसकी हम कंप्यूटर में करते हैं, टैली में करते हैं, उसका बेस होता है वाउचर। तो वाउचर दो तरीके के हो सकते हैं, इंटरनल वाउचर और एक्सटर्नल वाउचर। जो कंपनी खुद से क्रिएट करती है उसे इंटरनल वाउचर कहा जाता है। The shortcut key to delete a voucher in alteration mode in Tally ERP 9 is, options उन्होंने दिए हुए हैं, लेकिन याद रखिए अगर हमें ऑल्टरेशन मोड में कोई वाउचर डिलीट करना है तो आप ऑल्टरेशन का ऑल्ट उठाइए और डिलीट का डी उठाइए। तो शॉर्टकट की या फिर फंक्शन की क्या हो जाएगी उसकी, alt plus D. Administrative and selling expenses will be grouped under. Administrative and selling expenses का मतलब होता है ऑफिस के खर्चे जो प्रोडक्शन से डायरेक्टली रिलेट नहीं करते हैं, तो वो डायरेक्ट एक्सपेंसेस तो नहीं हुए। और फिर ऑप्शन क्या बचा, डायरेक्ट इनकम या इनडायरेक्ट इनकम। पर क्वेश्चन में जब उन्होंने एक्सपेंस वर्ड दिया है तो इनकम की ओर हम नहीं जाएंगे। So the right answer will be indirect expenses. Interest paid on term loan from SBI will be entered through. देखिए यहाँ पे वर्ड से स्पेसिफिकली क्लियर हो जाता है कि इंटरेस्ट पेड है, मतलब जो इंटरेस्ट था वो हमने पे किया हुआ है। अगर पे किया है तो बैंक का बैलेंस बट ऑब्वियस कम हो जाएगा, तो इसकी एंट्री हम करेंगे बाय पेमेंट वाउचर। लेकिन अगर इंटरेस्ट जो है वो ड्यू हो रहा है और अक्रू हो रहा है, हमने पे नहीं किया है तो उसे पे करना बाकी है, उस केस में हमने इसकी एंट्री की होती जर्नल वाउचर के हिसाब से। पर अभी यहाँ पे इंटरेस्ट पेड है तो राइट आंसर क्या होगा? पेमेंट वाउचर। आज के लिए इतना ही बस, मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।